यारो यह क्या देख रहे हो यारो क्या कुछ समझ रहा है आज क्या मैं बताने वाला हूं आप लोगों इन द्धून से देखो तो इसरबे को यह क्या है ब्हाइं जिसके पिताजी किसान है उन लोग एक लाइक जरूर करना यार मेरे पिताजी तो मैं उनके मतद तो जरूर करूंगा यार आप लोगों भी करना इस वीडियो देखे तो चलो आज इस वीडियो में आज क्या सीखने वाले हैं आप लोगों को पताल लग क्या होगा कि देखिए ये जो रसी है ना मैंने इसे कितना पेशा दिया देखिए ठ्रेंस ये सो रुपया में मैंने दुकान से खरीद कर लाया हूं तो चलो इसकी यह रसी होता है इसे हम नया बला लगाएंगे जब से हमने इसे खरीदा था इस रब्बे को मतला स्प्रे मसीन को उसी दिन से इसे हमने कभी बदला भी नहीं था तो आज इसे बतल देंगे तो कैसे बदलेंगे यह आपको देखने में बहुत इजी लगता होगा लेकिने असल से इजी होता ही नहीं बहुत सारे लोग इसकी यह रसी को लगाना भी नहीं जानती तो चलो इस वीडियो में देखते हैं यार आउज स्टार्ट करते तो देखा मैंने इसे कट कर लिया उसके बाद क्या करेंगे इसे निकालेंगे देखिए यह प्लास्टिक वाला पेरे लगा हुआ था प्लास्टिक वाला लगा हुआ था तो चलो इसे अन्बक्सिंग करते हैं तो हेलो गाइस माइने मीं समांदा पतान यार वाचिंग आज यूटूब चैनल्स देखो यह कौन सा कंपेनी का देखिए देखा आपने यह कितना लंबाई है कुछ चोड़ाई है आप लोगे देख सकती हो चलो इसे अन्बक्सिंग करते हैं तो देखा फ्रेंज यह लोहे का ही है पहले वाला तो प्लास्टिक था यह लोहे का है यह ज्यादा दिन तक चलेगा लेकिन यह रोस्ट भी लगेगा तो चलो देखो इसे पहले हम केसे लगाएंगे ध्यान से इस वीडियो को देखना फ्रेंज तभी आप लोग लोगा पाऊगे नहीं तो बहुत दिक्कत करता है यह तो यह उपर वाल लगाना तो बहुत दिजी है देखो मैंने केसे लगाया हूं तोड़ा केमरा लगा क्या खड़ गया क्या भाई सच में यह द खड़ लेकिन आप लोग लगा पाऊगे उपर वाला लगाना बहुत हीजी होता है देखा है और यह उपर वाला को आपको एड़जस्ट भी करना है आपके हिसाब से आप स्प्रे मुशिन को कितना हुचाई पर रखोगे या कितना धिला रखोगे या आप लोग इसमें एड़जस्ट कर सकते हो इस वीडियो को ध्यान से देखना फ्रेंस देखो इसे मैंने कैसे लगाया देखिए पहले नीचे वाला से लगाया कि उपर वाला से लगाया देखिए पहले हमने नीचे से लगा दिया इसे उसके बाद मिडिल से लगाया देखो ध्यान से देखना फ्रेंस इस वीडियो को दे उसके बाद क्या करें देखिए ये हो गया ये वाला फिक्स रोएगा फ्रेंस एक तो पट्टी मैंने लगा कर दिखा दिया आप लोगों को उसके बाद दूसरा वाला आराम से लगा से दिखिए ये धागा आपके पास ही है आपके पीता जी हिसान है तो आपके पास जरूर हो होगा एक सुस्क्राइब जरूर करना फ्रांस बीडियो बनाने बहुत महनन लगती है यार तो फाइनले फ्रेंस एसे आप लोगों को इसे लाइग कर देना है लिखी से अच्छी तरीके से देखा मैंना बहुत इजी तरीके से मेरे पीटाजी को मैंने लोग भी एससे जरूर करना फ्रेंस इस वीडियो को एक लाइक जरूर करना तो देखा तो आप लोग इससे जरूर घर पर खुद का चीज़ खुद बनाना फ्रेंस तो चलो मिलते हैं और एक वीडियो में थैंक्यू पर वाच्छा